दोस्तों भाग्य लक्षमी के आने वाले एपिसोड में जहां रिशी साब साब मलिस्का को बोलता हूँ नजरा रहा है कि लक्षमी तो यहां से नहीं जा सकती चाहे इसके लिए साधी क्यों ना कैंसिल करना पड़े लेकिन दोस्तों लक्षमी बोलती हुई नजरा रही है इस समय रिशी से कि अगर मेरी बज़े से साधी रुक रही है तो मैं यहां से चली जाती हूँ क्योंकि दोस्तों मलिसका ने इस समय लक्षमी के उपर जूटा एलिगेशन लगाया है और आप लोग जानते हैं कि जूटा एलिगेशन उसने क्या सो समझ कर लगाया है ताकि लक्षमी को जल्द से जल्द यहां से भेजा जा सके आप लोग जानते ही हैं कि कहानी एक नहीं बलकी समय के और वी टूस्ट आते हुए नजर आ रहे हैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि यहां पर सभी लोगों का confusion इस समय बिल्कुल अपनी तरीका से तो बेहर ज़दा अलग ही है आने वाले कुछ एपिसोडों में आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से लक्षमी कोसिस कर रही है कि ज़्यादा लंबा स्यापा ना हो और जल्द से जल्द साधी हो जाए रिसी की ताकि मैं भी इस घर से जा सकूँ क्योंकि रिसी ने बोल दिया है कि अगर लक्षमी इस घर से गई तो मेरे से ज़्यादा बुरा कोई नहीं होगा क्योंकि दोस्तों आज भी रिसी महबत करते हैं लक्षमी से लेकिन दोस्तों ये साधी हो ही नहीं पाएगी मलिसका की किसी भी सूरत में किसी भी कीमत पर क्योंकि कुछ लोगों को लग रहा था कि किसी भी तरीका से ये साधी हो सकती है लेकिन ये साधी होना तो बहुत दूर की बात है आयूस बलकि बहुत लोगों को एक्सपोज करता हुआ भी नजराने वाला है आई उसमें बोल दिया है कि जो होगा अब वो डंके की चोट पे होगा और मैं देखता हूँ कि कौन किस पर कैसे भारी पड़ता है आप लोगों को पता देना चाहता हूँ कि आने वाली एक कहानी का जो टूष्ट है वो और भी घणा दिल्चस्प नजारा लाता हुआ नजराने वाला है क्योंकि जल्दी ही आप लोगों के बीच में कहानी एक और भी नया टूष्ट लाती हुई नजराने वाली है क्योंकि करें एंड कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बताएए गाइस थैंक यू शूमाज